पोरी भेदक या इंटर नोड बोरर कीट जो गन्ने में गंभीर नुकसान का जिम्मेदार है, इसके लार्वा गन्ने के कोमल व मुलायम भाग को क्षतिग्रस्त कर पोरी में भेद करते हुए गन्ने के ऊपरी भाग में पहुंच जाते हैं। इस कीट के कारण गन्ने की उपज में 20 प्रतिशत और शर्करा की मात्रा में 15 प्रतिशत की क्षति होती है। यह कीट अगस्त के पहले सप्ताह में दिखाई देता है। बुवाई के तीन माह बाद इल्ली सबसे अधिक हानि पहुंचाती है। मादा कीट रात में अंडे देती है जो कि पत्तियों के जोड़ पर रहते हैं। इसका प्यूपा अधिकतर आधे सूखे पत्तों के छेद पर पाया जाता है। जिस पौधे पर आक्रमण होता है उसकी पत्तियां पीली पाई जाती हैं। इल्ली के घुसने की जगह के ऊपर कीट मल भी पाया जाता है। यह छाल को काटकर एक पोरी से दूसरी पोरी में प्रवेश करती है। क्षतिग्रस्त पौधों की पत्तियां और आधे भाग की कोमल पोरियां पीली पड़कर सूख जाती हैं। इनमें गन्ने की आंख से अंकुरण होने लगता है। इसकी रोकथाम के लिए प्रतिरोधी किस्मों का चयन करें। बुवाई के पांचवें और सातवें महीने में फसल में डी ट्रैशिंग यानी सूखी पत्तियां हटा दें। सूखी पत्तियां बाहर निकाल देने से पत्तियों की खोल में रहने वाले प्यूपा भी बाहर निकल जाते हैं। पांच माह के बाद खेत में निकलने वाले नए कल्ले यानी वाटर शूट्स को हटाएं। पानी के जमाव से बचने के लिए जल प्रबंधन करें। उर्वरक की सही मात्रा का प्रयोग करें। निगरानी के लिए प्रति हेक्टेयर खेत में 10 फेरोमोन जाल लगाएं। हर 45 दिन में सेप्टा या ल्यूर को बदल दें। रासायनिक नियंत्रण। नाइट्रोजन की अधिकता वाले उर्वरक का ज्यादा इस्तेमाल करने से बचें। नियंत्रण के लिए क्लोरएंट्रानिलिप्रोल 18.5 प्रतिशत एस सी शून्य दशमलव छत्तीस मिलीलीटर की दर से प्रति लीटर पानी के साथ 30 और 120 दिन के बाद प्रयोग करें। एक एकड़ खेत के लिए 300 से 400 लीटर पानी का प्रयोग करें। जैविक नियंत्रण।